तो भैया आज आपका लाइव नंबर इकतीस है, थर्टी वन है। और बच्चा का पढ़ रहे हो पता है तुम्हें? चैप्टर तीन कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री चल रहा है, निर्देशांक ज्यामिति। वंश गुप्ता कमेंट आ रहा बेटा, पढ़ लो। Priya Gautam ji good evening. Chapter तीन का नाम जानते हो क्या है? हिंदी में लिखेंगे आ, निर्देशांक ज्यामिति, ऐसे लिखते हैं ना, खतरनाक वर्ड ज्यामिति। ये है तो बड़ी ही अच्छी सुंदर सी प्यारी सी, अरे मतलब यही निर्देशांक ज्यामिति, लेकिन इसे समझना पड़ता है थोड़ा सा। जैसे आप देखते हो ना, जो थोड़ा सा सुंदर सा खूबसूरत सा लोग होते हैं, थोड़ा एटीट्यूड वाले होते हैं, उन्हें थोड़ा समझना पड़ता है। तो वैसे क्या करना है भैया, इनको थोड़ा समझना है, मतलब अच्छी तरीके से समझना, प्यार से समझना है। और प्यार से समझने के बाद फिर बड़ा मज़ेदार है ये। वैसे इसका कॉन्सेप्ट कल मैंने बताया था, बताया था ना भैया विपिन कुमार। तो आज हमें चैप्टर हल करने हैं, मतलब एक्सरसाइज। अब कुछ चचा लोग को कल मिर्ची लग रही थी, यार ये तो पुराना वीडियो है, एका हम काहे पढ़ी। मैंने सारा कॉन्सेप्ट कल बताया था, लेकिन जब नहीं पढ़े तो मैं क्या करूं। फटाफट आप लोग शेयर कर दो, हंड्रेड प्लस बच्चे होंगे तभी क्लास चलेगी, नहीं तो हम ऐसे बकैती करते रहेंगे, तुम ऐसे देखते रहोगे। मैं जब तक क्वेश्चन उतार रहा हूँ। और हाँ एक चीज़ और बता दो, क्या आपके पास एनसीईआरटी की किताब है? आप लोगों के पास एनसीईआरटी बुक है मैथ की कि नहीं? भैया देखो एनसीईआरटी बुक लेके आना तभी मज़ा आएगी, नहीं वैसे मज़ा नहीं आएगी। बिना बुक वैसे होता जैसे शादी करने किसी फलाने की बाराती में चले गए, दूल्हा आया ही नहीं तो दुल्हन किसके साथ जाएगी। तो बस वैसे है कि तुम पढ़ने तो आए हो, किताब लेके नहीं आए हो, तो बिना किताब पढ़ोगे कैसे? समझ रहे हो ना? आ, क्या आप जानते हैं, मैं एक क्वेश्चन लिख रहा हूँ, S C I E N C E, science class का टाइम, साइंस क्लास का टाइम तीन पी एम से कर दिया गया कल से, ठीक है, तीन पी एम से आ, कर दिया, मतलब कल से तीन बजे से। सही रहेगा ना बच्चा? किताब लेके आना तभी मज़ा आएगी बेटा। मैं शुरू करूंगा, जल्दी से शुरू करूंगा तुरंत। तो चलो मैंने एक पोल क्रिएट कर दिया अब। हाँ सभी जानते हो ना?
बेटा देखो कल से साइंस का जो टाइम है क्लास नाइन्थ का शाम तीन बजे चलेगा। वैसे भी सुबह सोने नहीं देते थे तुम लोग, अब आराम से सोएंगे बिंदास ग्यारह बजे तक। चलो देखो एक्सरसाइज थ्री पॉइंट टू ना, तो बच्चा इसमें क्या कह रहा है, निम्नलिखित प्रत्येक में से बताइए एक एक पार्ट का। कार्तीय तल में किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाली क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाओं को क्या कहते हैं। पहले तो चचा लोग ये समझ लो कि क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर होता का है। देखो समझो, जो ऐसे रेखा है ये क्या है भैया, ये क्षैतिज है। क्या बोलेंगे इसे, क्षैतिज। एक वर्टिकल और वो पढ़े होगे मोबाइल में जैसे घूमता है ना, क्या बोलते हैं उसे, जानते हो कि नहीं, इंग्लिश में कुछ वैसे ही है, हमें आपको हिंदी में पढ़ाना है। तो क्षैतिज का मतलब ये होता है, ऊर्ध्वाधर का मतलब ये लंबवत या ऐसे खड़ा खड़ा, ये ऊर्ध्वाधर है, ये क्षैतिज है। पहले तो ये समझ लो तुम, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आ, मैं बताऊं, लेकिन उसके पहले आप क्लास को शेयर करो भाई, ऐसे मज़ा नहीं आ रही, फिर मैं बताऊंगा नहीं। हंड्रेड प्लस फटाफट करो तभी क्लास शुरू होगी। आ, बीच में मैं कुछ इसमें पढ़ा दूंगा तो अच्छा नहीं है, बिना सारे बच्चे आए पढ़ाना ठीक नहीं है। जल्दी शेयर करो सभी बच्चे, एक एक बच्चा बच्ची शेयर करेगा। अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर दो बाबू, जितना आपके फ़ोन में ग्रुप है, जितने आपके फ़ोन में लोग जुड़े हैं, जिनसे तुम गपशप चुपचाप जो भी तुम करते हो चुप्पे से पर सही जैसे भी, सबको भेज दो, चाहे कोई पढ़े चाहे ना पढ़े, सबको भेज दो। समझ रहे हो ना, सबको भेज दो। आराधना कुमारी, हाँ कमेंट आ रहा है, हॉरिजेंटल एंड वर्टिकल, बहुत अच्छे भाई ज्योति सिंगरौल जी, वेरी गुड। हाँ तो हॉरिजेंटल एंड वर्टिकल बोलते हैं, ठीक है। फटाफट एक एक बच्चा शेयर करेगा बेटा। देखो एनसीईआरटी की बुकें लेके आप आओ तभी मज़ा आएगी। जो भी बच्चे सीबीएसई वाले हैं या यूपी बोर्ड से हो या Bihar board, MP board, Rajasthan board, कोई भी बोर्ड है आपका, एनसीईआरटी पाठ्यक्रम सबके लिए है, ठीक है। व्हाट्सअप यादव आपको कैसे पता है हाँ कि मैंने वाइफ से लड़ाई किया? मेरी वाइफ तो अभी है ही नहीं, बनी नहीं, पता नहीं कहाँ है, कौन सी दुनिया में सैर कर रही है अभी वो। भाई जल्दी जल्दी शेयर कर दो, हंड्रेड प्लस हो गए क्या? हो गए चाचा लोग? हम्म मनोज यादव कमेंट आ रहा है आपका, विकास कुमार, एटीट्यूड किंग आदित्य, भाई शेयर कर दो बाबू जल्दी जल्दी से, हंड्रेड प्लस करो, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं।
हॉरिजेंटल एंड वर्टिकल पहले पढ़ेंगे, ठीक है? ठीक है बच्चा, ठीक है ठीक है। देखो अब मैं तुम्हें बताता हूँ, मतलब की बात बताता हूँ, धीरे धीरे बताता रहूँगा, धीरे धीरे आप लोग शेयर करते जाओ। आ, एक सबसे पहले हम बात करते हैं हॉरिजॉन्टल। अरे बड़ी खतरनाक इंग्लिश है इसकी यार। आ, ऐसे तो होता है ना हॉरिजॉन्टल, ये स्पेलिंग याद करने के लिए ऐसा पढ़ेंगे, जिसे बोलते हैं बच्चा क्षैतिज। क्या बोलते हैं? क्षैतिज बोलते हैं। अब ये जो इधर साइड में ये क्या है पता है? वर्टिकल। ये क्या है? ये है वर्टिकल, जिसे ऊर्ध्वाधर बोलते हैं। ऐसे कुछ होता है भैया, ये ऊर्ध्वाधर, ठीक है। पहले आप समझो जो हम बताने वाले हैं। देखो भाई, एक एक बच्चा शेयर करेगा तभी क्लास शुरू होगी। अभी मैंने शुरू नहीं करा पढ़ाना, अभी मैंने बिल्कुल शुरू ही नहीं करा पढ़ाने, क्योंकि अभी सारे बच्चे शेयर ही नहीं करे हैं। अभी आधे से ज़्यादा चचा लोग लाइक he नहीं करें। इनको लग रहा है कि अभी चच्ची इनको झाड़ू से मारेंगे तब ये लाइक करेंगे, उसके पहले ना करेंगे। अभी मेरी वाइफ वाइफ के बारे में खबर लगा रहे हैं। भाई देखो, जले पे नमक ना छिड़को, पढ़ लो तो अच्छा बात है। हम्म फटाफट जल्दी से एक एक बच्चा लाइक करेगा और क्लास को शेयर करेगा। जल्दी करो, देर ना करो भाई, ऐसे मज़ा नहीं आ रही। चलो जल्दी फटाफट सभी बच्चे शेयर कर दें, सभी बच्चे जल्दी से जोरदार तरीके से एक बार क्लास को शेयर कर दें और लाइक कर दें, उसके बाद हम शुरू करते हैं। बहुत जल्दी करें। देखो बाबू, अगर आप लोग जितना ज़्यादा लाइक करोगे और शेयर करोगे उतना ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है, और फिर ना चाहते हुए भी दिल से पढ़ाया जाता है, और दिल से कोई चीज़ होता है तो जन्मे करते हो, कितना मज़ा आता है, है ना। हंड्रेड पार नहीं जा रहे हो। जल्दी से हमारे सभी साथी फटाफट क्लास को लाइक कर दें बाबू, देर ना करें और शेयर कर दें। अपने देखो करना क्या है पहले सुन लो। आपके जो भी व्हाट्सएप ग्रुप हैं उनमें क्लास को शेयर कर देना है। अपने व्हाट्सएप स्टेटस में हर एक बच्चा लगाएगा, मैं देखूंगा। ये जो तुम फीलिंग वाला लगाते हो ना, दिल तोड़ के ले गई, इसकी जगह पे मैथ वाला लगा दो कभी कभी, दिल जुड़ जाएगा इसको पढ़ने से, समझ रहे हो ना।
तो कुछ अच्छी चीज़ें भी लगाया करो कभी कभी। मैं कभी कभी स्टेटस देख लेता हूँ, कुछ हमारे ऐसे स्टूडेंट हैं तो उनकी या तो खूब बेहतर वाली सेल्फी दिखती है या कोई फीलिंग वाला ऐसा चीज़ लगाते हैं ना कि दिल थाम के बैठ जाओ, लेकिन कभी मतलब की चीज़ ना लगाएंगे वो नहीं। व्हाट्सअप यादव भाई पढ़ाई कर लो, नहीं तो बहुत मार खाओगे, जान लो, गंदी बात नहीं है यहाँ पे, ठीक है ना। और आप हैं कौन मुझे ये भी नहीं पता है, और वाइफ कहाँ है मुझे उसकी भी नहीं पता है। बस आपको मॉडरेटर बनाया तो आप कमेंट वाला काम करो, फालतू का काम नहीं। चलिए तो शुरू करते हैं फिर। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVR Study में। आप सभी को पता है कि शाम को सात बजे से क्लास नाइन्थ की एनसीईआरटी मैथमेटिक्स आप लाइव देखते हो। ये क्लास यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री होती है, जो कि UP board, CBSE board, MP board, Bihar board, Haryana board, Delhi board, Rajasthan board, कोई भी बोर्ड का कोई भी बच्चा बच्ची है, सबके लिए ये महत्वपूर्ण है समान रूप से, क्योंकि इसमें हम हिंगली वो सॉरी हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज के माध्यम से आपको समझाते हैं। और जो एनसीईआरटी सिलेबस है ये नेशनल लेवल का पाठ्यक्रम है, ये किसी राज्य विशेष के लिए नहीं है। और हर एक राज्य का जो अपना सिलेबस होता है वो एनसीईआरटी पर ही आधारित होता है। तो ये क्या है, रीढ़ की हड्डी है। रीढ़ की हड्डी मतलब ये पीछे जो होती है, ठीक है। तो चलें फिर आगे बढ़ें, ठीक है। देखिए सबसे पहले आज हम पढ़ने वाले हैं बच्चों जो आ, वैसे तो कॉन्सेप्ट मैंने पिछली क्लास में बताया था, लेकिन आज हम लोग पढ़ेंगे आ, क्या पढ़ेंगे, निर्देशांक ज्यामिति का एक्सरसाइज 3.2, क्लास नाइन्थ एनसीईआरटी मैथमेटिक्स का 3.2। तो आप लोग जल्दी से मुझे कमेंट करके ये बताओ, क्या सबके पास किताब है? क्या सबके पास एनसीईआरटी किताब है? देखो बेटा अगर है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं है, सुन लो, बोलो हाँ या नहीं। आप लोग यस या नो बोलो। क्वेश्चन मैं बोल दूंगा, प्रीति यादव क्वेश्चन बोल दूंगा, ठीक है, डोंट वरी। एक्सरसाइज 3.2 बेटा इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन है क्या कहता है, सुन लो सभी ध्यान से, मैं दो बार बोलूंगा, सुन लो क्वेश्चन, सुन लो ध्यान से। 3.2 का पहला ध्यान से सुनो, किताब लिए हो तो खोल लो, पेज नंबर 71 है, एनसीईआरटी में पेज नंबर 71 है, 71 पेज। कह रहा निम्नलिखित प्रश्नों में से प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दीजिए। निम्नलिखित प्रश्नों में से प्रत्येक प्रश्न का उत्तर दीजिए, मतलब give the answer of following question. English में ऐसे बना लेंगे हम, जुगाड़ू इंग्लिश में, ठीक है। चलो पहला कह रहा है कार्तीय तल में किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाली क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाओं के क्या नाम है? कार्तीय तल में किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाली क्षैतिज, क्षैतिज का मतलब ऐसे ऐसे, हाँ, और ऊर्ध्वाधर, ऊर्ध्वाधर का मतलब ऐसे ऐसे रेखाओं के क्या नाम है? भैया क्षैतिज का मतलब ऐसे पट्टे, हाँ, यानी हम खड़े हैं तो ऊर्ध्वाधर हैं, अगर हम लेट जाएं अभी जमीन में तो क्षैतिज हो गए। यानी आप लोग दिन में ऊर्ध्वाधर रहते हो, रात में क्षैतिज हो जाते हो। कुछ ऐसे गधे हैं खच्चर टाइप के, ढेर सारा दाल भात खाए के दिन में क्षैतिज हो जाते हैं, हाँ, समझ रहे हो ना? तो क्षैतिज का मतलब ये लाइन क्या है, क्षैतिज है। आ, जिसका नाम लिखा जाता है बच्चों यहाँ पे प्रायः यक्स और यक्स डैश, इसे क्या बोलते हैं, यक्स अक्ष, इसे बोलते हैं वाई अक्ष। अक्ष को इंग्लिश में एक्सिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं बचवा? एक्सिस बोलते हैं, ठीक है, एक्सिस बैंक नहीं, एक्सिस। ऐसा ही कुछ होता है स्पेलिंग, मुझे नहीं मालूम ज़्यादा इंग्लिश, लेकिन हिंदी में इंग्लिश में दोनों में समझो। क्या बोलते हैं, अक्ष को एक्सिस बोलते हैं, यानी X axis and Y axis. तो समझो क्या कह रहा है, क्वेश्चन पे आ जाओ फिर से किताब वाले। कार्तीय तल में किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाली क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाओं को क्या कहते हैं या उनके क्या नाम है? तो बेटा लिखोगे कार्तीय तल में किसी बिंदु की स्थिति निर्धारित करने वाली क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर रेखाओं को क्रमशः क्रमशः यक्स अक्ष व वाई अक्ष कहते हैं। समझ गए ना, सभी समझ गए? कार्तीय तल में किसी बिंदु की स्थिति को निर्धारित करने वाली क्षैतिज व ऊर्ध्वाधर रेखाओं को क्रमशः एक्स अक्ष व वाई अक्ष कहते हैं। पहला क्वेश्चन डन हो गया, बोलो भगवान की जय। चलो छाप लो। प्रीति यादव जी बिल्कुल क्वेश्चन मिलेगा। जो बचवा एनसीईआरटी किताब नहीं लिया है, कोई अन्य राज्य की एनसीईआरटी लिया है भाई, उनके में भी मिलेगा, उनके में भी मिलेगा बाबू। उसके लिए क्या करना है तुम्हें पता है? तुम्हें केवल निर्देशांक ज्यामिति का चैप्टर खोलना है बस। चलो इसको मिटा दें, मिटा दें, हो गई कहानी पूरी। चलो अब देखो, आ, जैसे जैसे जो बुक में है उसी अकॉर्डिंग पढ़ेंगे तो थोड़ा हम लोग लाइन में रहेंगे, नहीं तो लाइन के बाहर हो जाते हैं। देखो भैया, अगर गणित सीखना है बाबू, नाइन्थ में पढ़ रहे हो तो आप पूरा एंड तक देखो, ये नया चैप्टर है, ये नया चैप्टर है, ठीक है। और अगर पूरा क्लास नहीं देखोगे, आए और गए, तो फिर वैसे आएगा और जाएगा, मैथ भी तुम्हारे दिमाग में घुसेगा नहीं, आएगा जाएगा। लेकिन अगर एक बार जुड़ गए क्लास में, पूरा देखोगे, सब समझ में आएगा। चलो अगला कह रहा है इन दो रेखाओं से बने तल के प्रत्येक भाग को क्या कहते हैं? इन जो क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाएं हैं इनसे जो भाग बन रहा है उसे क्या कहते हैं? भैया बड़ा आसान है वो चच्चा, क्या कहते हैं इन्हें बताओ। पहले देखो भाग क्या बन रहे हैं भाई। एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, एक दो तीन चार, यही तो इनके भाग बन रहे हैं ना। इन्हें क्या कहते हैं बताओ भैया? इनको चतुर्थांश कहते हैं देसी भाषा में। क्या कहते हैं? चतुर्थांश कहते हैं। बात समझ में आई ना? क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर रेखाओं से बने इन भागों को क्या कहते हैं बेटा? चतुर्थांश कहते हैं। क्या कहते हैं? चतुर्थांश। अच्छा, ये चतुर्थांश को इंग्लिश में क्या बोलते हैं भाई? इंग्लिश में क्या बोलते हैं? हाँ, क्वार्टर बोलते हैं ना शायद। अरे सुने नहीं, वो लोग कहते हैं अपने क्वार्टर पे जा रहे हैं। क्वार्टर मतलब अपना कमरा। सुने हो कि नहीं? मैं तो बहुत बचपन में सुना था, छोटा था तो, बड़ा हो गया तो कमरे कमरा बोलता हूँ। कहते हैं ना क्वार्टर लिया है। हाँ, क्या बोलते हैं इन्हें? चतुर्थांश बोलते हैं। देखिए तो दूसरे का जवाब क्या है? सेकंड पार्ट का जवाब है बेटा क्वार्टर या चतुर्थांश। मैं वैसे हिंदी में बता रहा हूँ, चतुर्थांश बड़ा खतरनाक लिखना होता है। चतुर्थांश ऐसे। क्वेश्चन मैं एक बार फिर से पढ़ दे रहा हूँ, सुन लो। क्वेश्चन कह रहा है इन दो रेखाओं से बने तल के प्रत्येक भाग को क्या कहते हैं? चतुर्थांश कहते हैं। बचवा इसको फर्स्ट क्वार्टर बोलते हैं, प्रथम चतुर्थांश। और ये द्वितीय कौन है? इधर नहीं, ये पहला है, दूसरा है, तीसरा है, चौथा है। क्यों सही बता रहा हूँ गलत? सोच के बताओ। देखो जहां से शुरू करोगे बेटा घड़ी की दिशा में चलोगे। क्यों? घड़ी ऐसे चलती है ना, ऐसे दाहिनी तरफ को ना, तो दायां ये है ना, ऐसे चलेगा ऐसे। चतुर्थांश में किधर को घूमते हैं? जैसे घड़ी चलती है घड़ी के क्लॉकवाइज। किधर? क्लॉकवाइज। समझ रहे हो ना? तो ये होता है। अगर इसको पहला चतुर्थांश मानोगे ये दूसरा होगा, ये तीसरा होगा, ये चौथा होगा। समझ गए ना? तो ये आपके मानने के ऊपर है। इसको अगर पहला मान लोगे तो फिर ये दूसरा हो जाएगा। आप किसको पहला मान रहे हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बारे में जितना पढ़ो उतना कम है। इसके बारे में जितना पढ़ो बच्चा उतना ही कम है, लेकिन अभी तो मैं किताब वाला पढ़ा रहा हूँ, बाकी इसकी अपनी खुद एक कहानी है। हाँ, इसकी खुद अपनी एक प्रेम कहानी है, वो मैं सुनाऊंगा तो बहुत लंबी हो जाएगी।
सर्वेश कुमार कुछ समझ में आ रहा है? चांदनी कुमारी, गौरव सिंह, शिवकांत, आदित्य शर्मा, शंकर, रितु यादव, ये थोड़ा बहुत दिमाग में घुस रहा है कि नहीं? घंटी बज रही कि नहीं बज रही ना दिमाग की घंटी थोड़ा थोड़ा? चलो देखो, अगर क्लास को पूरा देखोगे पक्का समझ में आएगा, सब आएगा। लेकिन तुम थोड़ा से आए मेहमान जैसे और फिर चले गए ना, तो फिर वैसे होगा भी, आएगा नहीं कुछ। देखो अगला कह रहा है उस बिंदु का नाम बताइए जहां ये दो रेखाएं प्रतिच्छेदित होती हैं। चलो कोई बताएगा? जहां यक्स और वाई रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करती हैं उसे क्या बोलते हैं? देखो देसी भाषा में तो तुम कहोगे काटना, हाँ ये रेखा ये रेखा क्या कर रही है, काट दे रही। बचवा मैथ की भाषा में इसे काटना नहीं बोलते हैं। क्या बोलते हैं? काटना नहीं बोलते हैं, इसे प्रतिच्छेदित करना बोलते हैं, इंटरसेक्टिंग पॉइंट। क्यों, सही बोला कि नहीं? हाँ, एक इधर से एक इधर से, क्या होता है, प्रतिच्छेदित करना बोलते हैं इसे। तो जहां पर ये दोनों रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करती हैं, जैसे गांव में सड़क होती है ना, एक रोड इधर से जाता है, एक इधर से जाता है। अब नाइन्थ वाले हो तुम लोग, इसलिए थोड़ा अच्छा एग्जाम्पल नहीं बता सकते हैं, बाकी बड़े लोग होते तो और अच्छा एग्जाम्पल देते। चलो समझो, तो इसे क्या बोलते हैं बेटा, ओरिजिन बोलते हैं, ओरिजिन, हाँ मिडल पॉइंट भी बोल सकते हो। देसी भाषा में, शुद्ध भाषा में बात करें तो इसे मूल बिंदु बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मूल बिंदु बोलते हैं। तो तीसरे का आंसर आप लोग लिख लो, थर्ड पार्ट का, इसमें का क्या होगा, मूल बिंदु, यानी उस बिंदु का नाम जहां पर ये दोनों एक्स और वाई एक्सिस एक दूसरे को प्रतिच्छेदित करते हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, उसे मूल बिंदु कहते हैं। क्या कहते हैं? मूल बिंदु कहते हैं। हो गया। किरण यादव बहुत अच्छे, ठीक है। Rohit Vishwakarma, I love my mom dad, ये नाम है इनका, वैसे मैं बोलता नहीं हूँ जो करता हूँ, ठीक है। लव तो हर कोई करता है मॉम डैड को, हाँ कुछ लोग तो किसी दूसरे के लव में ही डूब जाते हैं, कभी कभी ये लोग मुझे भी खींच ले जाते हैं उसी में। ये बड़ा खतरनाक वर्ड है लव, जानते हो कि नहीं? तुम लोग अभी जानते तो बहुत हो, कक्षा छः से ही जानने लगते हो, लेकिन अभी कम जानो, जब तक ना जानो तभी तक ठीक है। चलो देखो ये हो गया। अब बच्चा आपका एक दूसरा क्वेश्चन है। आ, सबसे पहले आप मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ कि आप लोग एनसीईआरटी किताबें लिए हो? मैं मिटाऊं का है भाई, अगर इसको मिटाना नहीं है। एनसीईआरटी बुकें लिए हो आप लोग? बोलो हाँ। विशाल चौरसिया बेटा पढ़ाई कर लो, सब हाल चाल ठीक है, तुम्हारे बिना ही यहाँ पे सुनसान था और तुम आ गए तो धमाल मच गया। चलो किताब लिए हो तो पेज नंबर बहत्तर खोल लो, पेज नंबर सेवेंटी टू खोल लो भैया, किताब लिए हो तो। यक्स डैश मार्कर में थोड़ा स्याही भर लूँ क्या मैं? एनसीईआरटी वाली किताब जो मुख्य एनसीईआरटी है, देखो जो मनोहर्रे मनोहर्रे चचा लोग के लिए होंगे, लक्ष्मी प्रकाशन, नगीन प्रकाशन, पता नहीं क्या क्या, वो लोग घबराएंगे नहीं। निर्देशांक ज्यामिति में जो भी कॉन्सेप्ट बता रहे हैं ये सबके लिए है, तुम केवल तरीका सीखो बेटा बस। अगर तुम तरीका सीख लिए, गारंटी मैं लेता हूँ तुम अपनी सारी क्वेश्चन कर पाओगे, किताब का सब कर ले जाओगे, केवल तरीका सीख लो यहाँ से बस। भैया देखो ज़्यादा एग्जाम्पल देने से कुछ होना नहीं है, पहले पढ़ाई करो। चलो दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा बी के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। अब तुम लोग किताब लिए हो तब तो अच्छी बात है। आ, मुझे यहाँ ए बी सी डी बनाना है, एक से लेके छः तक इधर गिनती लिखनी है, इधर माइनस पाँच तक लिखनी है। ठीक है, देखो गिनती यहाँ मैं लिख देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच और छः। समझो इधर इसको बनाओ पहले सभी, जिसके पास किताब है वो भी, जिसके पास नहीं है वो भी। चलो बनाओ, नहीं बनाओगे तो कुछ ना कुछ खुरापाते करोगे। चलो जल्दी बनाओ इसको। Minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. बना रहे हो कि नहीं? बंस गुप्ता बेटा पढ़ाई कर लो, कोई बातचीत ना करो, बातचीत ना करो, ठीक है। ये हो गया। ऊपर साइड में नंबर लिखो बेटा छः तक लिखो, one two three four five six. सभी बच्चे इसको तुरंत बनाओ फटाफट, बुकों में आपके लिखा गया जो बचवा बुक लिया है। चलो one minus two minus three minus four minus five.
देखो अब समझो मतलब मैं बताने वाला क्या हूँ। आपको बी लिखना है इधर, इधर एच लिखना है, माइनस पाँच के ऊपर का लिखना है यहाँ पे बी, लेकिन ध्यान रहे वो दो के लगभग में ही रहना चाहिए। तो भैया बी ये हो गया। देखो बेटा पढ़ा रहा हूँ, अगर ईमानदारी से पढ़ना तो इसको बनाओ, किताब लिए हो फिर भी बना लो, अपच नहीं होगी। कुछ ऐसे नालायक हैं सोच रहे होंगे अरे हम तो किताब लिए फालतू का लिखें, हाथ थक जाएगा। एग्जाम में कुछ ना कर पाओगे बेटा, थक ही जाओगे, याद रखना। या तो हाथ प्रैक्टिस करो, लिखो जरूर, ठीक है, खूब प्रैक्टिस करो, जितना लिखोगे उतना बेहतर रहेगा। माइनस पाँच और तीन के सामने आएगा ये, यहाँ पर यच बनेगा, ठीक है। अब ये आपका ऐसे जाके मिल रहा है, अभी इस पर क्वेश्चन बनेगा, इस पर क्वेश्चन बनेगा बटवा, ठीक है, समझा था ना तू लोग। चलो देखो समझो, छः और दो, इधर साइड यहाँ छः और यहाँ दो, आ, नाम रहेगा डी, का नाम रहेगा डी। आ, नीचे सी है पाँच और माइनस पाँच, ये यहाँ देखो कहानी समझो, अभी इस पे क्वेश्चन बनने वाला है, इस पे अभी क्वेश्चन बनने वाला है जो मैं बना रहा हूँ। चलो क्वेश्चन शुरू होता है, माइनस चार और दो। चलो भाई साहब बन गया बबुआ, चलो एक ठीक और है भैया, ई से माइनस तीन के आगे थोड़ा सा है, तीन के आगे थोड़ा सा है, साढ़े तीन मान लो यहाँ पे, और क्या। नीचे ई है माइनस पाँच के सामने यहाँ पे, हाँ यहाँ पे यम है। अब ईमानदारी से बताओ किसने किसने नहीं बनाया, कौन कौन सा ऐसा गधा है नालायक जो बनाया नहीं इसको। देखो जिसको ना पढ़ना वो ना बनाएगा, कोई जरूरी नहीं है। जिसको पूरे पूरे पूर्णांक लाने हैं, प्यार से समझना वो बनाएगा। बन गया ना भैया, हाँ जो नहीं बना रहा वही डंडा किया है, वही पूछ रहा है कब बनेगा कब बन होगा, क्योंकि वो बना रहा नहीं, वो ताक रहा है बस।
उदय शंकर बेटा पढ़ाई कर लो भैया, हाँ पढ़ाई कर लो। चलो देखो अब इसमें क्वेश्चन है पहला, कह रहा है कि बी के निर्देशांक बताइए। कौन कौन बता पाएगा? बिंदु बी के निर्देशांक बताइए। बिंदु बी ये है चचा, ये बिंदु बी का निर्देशांक। अब चलो देखो, सबसे पहले यक्स पे चलोगे तो यक्स अक्ष ये है, यक्स पे आओ बी के पास तक, यहीं से चलो बैठ लो गाड़ी पे, तो भैया माइनस पाँच तक है बबुआ, क्या है माइनस पाँच। तो यक्स का मान क्या है? देखो निर्देशांक जो है यक्स और वाई के रूप में लिखा जाता है, तो यक्स का मान क्या है माइनस पाँच है, वाई का मान दो है प्लस में, तो बिंदु बी का निर्देशांक माइनस पाँच कामा दो क्या होगा? माइनस पाँच कामा दो, एक अकेले नहीं होगा चचा, दोनों होगा। जैसे तुम्हारी शादी होगी ना तो तुम्हारी वाइफ भी होगी, तुम भी होगे, दो होगे। अकेले नहीं तुम्हारी शादी हो जाएगी कि अकेले शादी हो जाएगी, अकेले सब हो जाएगा, दो लोग होना चाहिए ना। तो वैसे यहाँ पे क्या भाई, यहाँ पे दो, एक यक्स अक्ष एक वाई अक्ष, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन हो गया, फर्स्ट क्वेश्चन हो गया माइनस फाइव कामा टू। इसको मैं अब मिटा देता हूँ क्योंकि यहाँ पे मैं लिखूंगा तो ये गंदा गंदा सा लगेगा। हाँ, ग्राफ कॉपी अगर लिए हो बेटा तो और अच्छा रहेगा। जो ग्राफ कॉपी लिया है इसको उसमें बनाएगा तो और सुंदर लगेगा वो, और उसके लिए आसान रहेगा। थोड़ा सा इसको मैं काला कर देता हूँ। देखो अब समझो, ये हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन कह रहा है सी के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। कहीं सी दिख रहा है तुम्हें? विनायक सिंह, क्रिस, अंकित प्रजापति, अनकेश यहूदी। बेटा यहूदी पढ़ लो, पढ़ लो नहीं यहाँ बहुत मार पड़ती है। बिंदु सी ये दिख रहा है, कह रहा कि सी का निर्देशांक ज्ञात कीजिए। सी का निर्देशांक, पहले हम यक्स अक्ष पे चलेंगे बेटा, सी के साइड में ऐसे कर, तो ये पाँच तक आके रुकता है, पाँच है। फिर वाई पे चलेंगे सी के सापेक्ष, हाँ वाई पे मतलब नीचे की तरफ, तो नीचे की तरफ यहीं से चलेंगे, आसमान में तो दौड़ेंगे नहीं, तो ये माइनस पाँच के लगभग आ रहा है ना, यानी क्या हो जाएगा इसका, चांदनी कुमारी जी बिल्कुल करेक्ट है, सी का माइनस पाँच कमा पाँच, सी का निर्देशांक क्या होगा माइनस फाइव कामा फाइव।
देखो अगर समझ के चलोगे, पूरी गारंटी से बता रहा हूँ कि सब आएगा आपको। और तुम चैटिंग करोगे, है ज्योति अपना नंबर दे दो, पूजा तुम कैसी हो, हाँ सोनाली बेबी तुम कहाँ से हो, तो नालायकों हरामखोरों कुछ होने वाला नहीं ज़िंदगी में, समझ रहे हो ना। पढ़ाई कर लो। ये मैं कमेंट देखता रहता हूँ इसलिए बोल रहा हूँ ऐसा। कुछ लोग सोच रहे होंगे इतना अच्छा एक्सपीरियंस कैसे, हाँ मैं कमेंट देख रहा हूँ, मैं नहीं बोलूँगा तो क्या तुम जानते हो कि मैं देख नहीं रहा हूँ, मैं सब देख रहा हूँ तुम्हारी एक एक हरकत। चलो ये हो गया। तीसरा कह रहा निर्देशांक minus three comma minus five द्वारा पहचाना गया बिंदु, minus three comma minus five, ये बताओ चचा कहाँ है ये? Minus three comma minus five कौन से बिंदु पर है? उदय शंकर को ब्लॉक कर दो भाई, इनके ज़्यादा खुजली मच रही है। उदय शंकर को ब्लॉक करो। बताइए minus three comma minus five किसी बिंदु का है? जैसे बी का है, एच का है, ई का है, यम का है, जी का है, सी का है, डी का है, किसी का है क्या ये? अरे ये दो से और छः के बीच था ऐसे। प्रीति यादव, प्रीति जी मैंने सबसे पहले बता दिया, तुम कहाँ चली गई थी अब तक? हाँ देखिए मैं किसी को बोल नहीं रहा हूँ, नालायकों के लिए बोल रहा हूँ जो इसमें फालतू का कमेंट करते हैं, ठीक है, इसलिए पढ़ाई कर लो। उन्हें वैसे मैं ब्लॉक करवाता रहता हूँ जो फालतू कमेंट करते हैं, लेकिन देखो दुनिया में कई तरह के प्राणी हैं तो सबको कंट्रोल नहीं किया जा सकता है। वैसे तो मैं ब्लॉक करता रहता हूँ, ठीक है। मैं ये किसी का नाम लेकर के विशेष रूप से नहीं बोल रहा हूँ, ये लोग कमेंट करते रहते हैं इस तरह के, है ना। चलो तो ये हो गया। माइनस थ्री कामा फाइव किस बिंदु का निर्देशांक है? अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें, सभी का खोजें तो दोनों माइनस बिंदु ई का हो रहा है, हो रहा है ना, यानी इसका आंसर होगा ई, क्योंकि बिंदु ई का जो निर्देशांक है वो minus three comma minus five हो रहा है, इसी के पास में है ना। सबको समझ में आ रहा, लिख लो। एक्सरसाइज 3.2 है, कौन सा है? 3.2। जल्दी से इसको बना लो, जो बचवा नहीं बनाया वो बना ले जल्दी से, जो नहीं बनाया है जल्दी जल्दी से बना लो भैया। ये हो गया डन। इसका अगला क्वेश्चन देखो। देखो भैया, अगर आप लोग किताब लिए हो तभी मज़ा आती है, अगर आप किताब नहीं लिए हो, ऐसे ताकते हो मुंह एक दूसरे का, तो बिल्कुल मज़ा नहीं आती, जान लो। चलो देखो, कह रहा निर्देशांक two comma minus four, two comma minus four किसी का है?
प्लस में टू और माइनस में फोर। खोजो भैया कहीं खोजो, प्लस में टू माइनस में फोर। देखो तो प्लस में टू अगर हम खोजें तो ये बी का भी था, लेकिन ना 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 ना, यक्स पे टू चाहिए, तो यक्स पे टू इसका तो है नहीं, इसका भी नहीं है, इसका है, बिंदु जी का है ना टू, और वाई पे माइनस फोर, ये फोर भी है, यानी इसका आंसर हो जाएगा जी। क्या हो जाएगा? जी। यानी टू कामा माइनस फोर उस बिंदु का निर्देशांक है जिसका नाम है जी। जी मतलब ये जी, ए जी ओ जी ए, ये जी, ठीक है, समझ गए ना। चलो जल्दी जल्दी फटाफट लिख लो, समझ रहे हो कि नहीं। अभी अभी जो भी नए छात्र जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके और इस सेशन को लाइक ज़रूर करें। अगर आप इसको नहीं करे हो तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, फिर अगली क्लास आपको मिलेगी कि नहीं मुझे नहीं पता। ठीक है बच्चा, चलो अगला कह रहा डी का भुज बताइए। अच्छा भुज और कोटि कल की क्लास में बताया था ना, भुज और कोटि कल बताया था, तो कह रहा बिंदु डी का भुज बताइए। चलो सभी बताओ, भुज जो एक्स एक्सिस का वैल्यू होता बच्चा वही भुज होता है। तो बिंदु डी का निर्देशांक क्या, पहले तो ये बताओ बिंदु डी का निर्देशांक क्या है भैया? हो बिंदु डी का निर्देशांक बच्चा दुई कामा, इधर भी प्लस है का? हाँ दोनों प्लस है, तो दो कामा छः है। सही लिखा हूं का? गलत है। यक्स अक्ष का मान पहले लिखा जाता है, वाई का बाद में लिखा जाता है, तो ये छः कामा दो है। क्या है? छः कामा दो है। तो बच्चा अगर इसमें हम भुज की बात करें तो छः क्या है? भुज है, दो क्या है? कोटि है, यानी भुज का मान छः है, कोटि का मान दो है। सभी समझ गए ना? यानी इसका आंसर क्या है? छः। भुज क्या हो जाएगा? छः है इसमें से। फटाफट समझते चलो भाई, एक बार मैं फिर से बोल रहा हूं, जितने भी नए छात्र जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे, जिससे कि वो रोज पढ़ सकें प्यार से। ठीक है, चलें। कह रहा बिंदु H, H for hen, hen for मुर्गी, मुर्गी। चलो बिंदु एच, इसका कोटि बताइए, बिंदु एच का कोटि बताइए।
अब बिंदु यच है कहाँ, पहले खोजो। बिंदु यच ये है ना भाई। राजपूत गेमिंग, राजपूत गेमिंग बेटा पढ़ाई कर लो, जितना मेहनत तुम ये सब कचरा भेजने में कर रहे हो उतना पढ़ाई में कर लो। देखो अगर इसके निर्देशांक की बात करें तो यक्स अक्ष पे माइनस पाँच है, वाई अक्ष पे माइनस तीन है, तो ये भुज माइनस पाँच है और कोटि क्या है, माइनस तीन है। सबको समझ में आ रहा ना भैया? हाँ कितना है, माइनस तीन। अंकित यादव, मनोज, आर्यन, ठीक है, बहुत अच्छे बच्चे, वेरी गुड। कितना होगा, भुज, भुज माइनस पाँच, कोटि माइनस तीन। और अगर निर्देशांक पूछ ले कोई नालायक तो बता देना माइनस पाँच कामा तीन, मतलब माइनस पाँच कामा माइनस तीन। प्रीति विश्वकर्मा जी ठीक है, पढ़ाई कर रहे हैं, सब बच्चे हैं अपने ही, अच्छे अच्छे हैं, पढ़ लेने तो इनको। थोड़ा बहुत गलती करते रहते हैं, उसके लिए इनको सज़ा मिलती है, ये ब्लॉक कर दिए जाते हैं पाँच मिनट के लिए, लेकिन जो एकदम बिल्कुल से नालायक है उन्हें एकदम से ब्लॉक कर दिया जाता है क्योंकि वो पढ़ने नहीं देते हैं। हाँ, बिंदु यल के निर्देशांक, भैया यल तो कहीं मैंने लिखा ही नहीं शायद। आ, देखो कहीं बिंदु यल दिख रहा है का? ए चचा बिंदु यल है ही वाला रहा ही, ये बिंदु यल था। तो सोच के बताओ इसका निर्देशांक क्या होगा, बिंदु यल का निर्देशांक क्या होगा, जरा सोचो और बताओ। देखिए यहाँ पर थोड़ा सा समझने वाला है ज़्यादा। जो बिंदु यल है उस पर अगर तुम देखो तो ये बिल्कुल सबसे अलग है, क्योंकि देखो बी यहाँ बीच में था, एच यहाँ था, ई यम, मतलब ये सब अलग अलग जगह थे, लेकिन भाई साहब जो यल है वो इसी बिंदिये पे रखा है, जैसे यम भी रखा था इसी पे ना। देखो मैं बताता हूँ, इसमें अगर हम यक्स अक्ष पे चलें भाई तो यक्स अक्ष पे ना तो ये इधर जा रहा है ना इधर जा रहा है, यानी उसी बिंदु पर ही है, यानी इसी पर सीधा सीधा ऊपर चला गया। तो यक्स का मान तो इसमें क्या होगा, जीरो होगा। वाई अक्ष पे ये पांच लाइन ऊपर बढ़ा है, कौनो माइनस में बता रहा है। अरे गधे, ऊपर जाने पे माइनस नहीं होता है, ऊपर जाता है जो वही प्लस हो जाता है। हाँ, तो ऊपर क्या है, पाँच है, प्लस में है। इसका निर्देशांक जीरो कामा पाँच है। क्या है, जीरो कामा पाँच। प्रीति यादव जी ठीक है, आर्यन यादव, अर्पित वर्मा, सावन राज, प्रियांशु, सोनू साहू, साहिल राजा, बलराम गुर्जर ठीक है।
प्रतीक पाठक बेटा तुम्हारे पास दिमाग नाम की कोई चीज़ है नहीं मुझे लगता है, हम्म? क्योंकि तुम्हें मैं कई बार बताया हूँ, इंक्वायरी के लिए नंबर दिया है, हाँ नंबर दिया है, लेकिन तुम ऐसे नालायक हो जो कभी सुधरने वाले हो नहीं। नहीं, तुम्हारा उद्देश्य है कि ना तुम पढ़ो ना हजार लोग जो पढ़ रहे हैं वो भी ना पढ़े। हम तो डूबेंगे सनम, तुमको भी ले डूबेंगे। चलो अगला है इसमें बिंदु यम के निर्देशांक। भैया बिंदु यम आ ही गया आखिर। हाँ, बिंदु यम के निर्देशांक क्या होंगे? हम्म, यक्स अक्ष पे तो चल रहा है थोड़ा बहुत, वाई अक्ष पे तो बिल्कुल गया ही नहीं। जल्दी बताओ बिंदु यम के निर्देशांक। चलो जल्दी बताओ बिंदु यम के निर्देशांक क्या होंगे। एक्सरसाइज 3.2 चल रहा है बेटा, ठीक है, जो कमेंट कर रहे हैं वो जान लें, 3.2 चल रहा है। सोच के बताओ, यम बिंदु देखो दिख रहा है, सबको दिख रहा है। हाँ, बिंदु यम के निर्देशांक आपको बताना है। देखो मैं बताता हूँ, यहाँ से आप लोग ट्राई कर लो फटाफट सभी। यम यहाँ है, यक्स अक्ष पे चल रहा है क्या कुछ? ये यक्स अक्ष पे चल रहा है क्या भाई? यक्स अक्ष कौन सा है? ये है ना, हाँ, यक्स अक्ष पे ये माइनस तीन चल रहा है, वाई पर एक भी पॉइंट नहीं बढ़ रहा कहीं, वाई पे बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहा है, तो वाई पे क्या हो जाएगा? जीरो, यानी माइनस तीन कामा जीरो। ये भीग गया क्या लग रहा है मुझे। यम का निर्देशांक क्या होगा? माइनस तीन कामा जीरो। क्या होगा? माइनस तीन कामा जीरो। जितने भी छात्र छात्राएं जुड़े हैं जल्दी से इस क्लास को लाइक कर दें भैया, जिससे कि उन्हें आगे की क्लास भी मिल सके प्यार से। बहुत जल्दी करो, बहुत जल्दी करो। चलें आगे बढ़ें, फटाफट लाइक करो। ये आपका 3.2 खत्म हो गया, एक्सरसाइज 3.2 हो गया ख़त्म। अब मेरे देखो हो गया है जुकाम, ठंडा ठंडा पानी पीना बड़ा नुकसानदायक हो गया है, मतलब क्या ज़िंदगी है। हम्म, हाँ चलो ठीक है, जाने दो।
तो क्या कह रहे हो? हम्म, अरे ये चार्जर है यहाँ लटक गया, नीचे जा। लिख लिए सभी? अच्छा इसमें कोई नया बच्चा भी आया है क्या आज? चलिए तो आप ये बताओ मुझे कितना समझ में आया आप लोगों को। मैंने इतना देर बोर्ड आपके लिए खाली रखा था, तब तक मैंने पेटीएम का थोड़ा सा कर्जा उधार था वो भी जमा कर दिया इतनी जल्दी में, आप लोग देख नहीं पाए। हम्म, आरती पटेल क्लास ऑनलाइन होती है। और आगे क्या बताएं आपको, चलिए इसको मिटाते हैं। अब इसमें आपको हम बड़ा ही बेसिक फंडा बताने वाले हैं, कोई जाना नहीं। देखो बच्चा, जाना नहीं अभी किसी भी चैप्टर को पढ़ने के पहले उसका जो बेसिक मूल मंत्र है वो आपको आना चाहिए। तो मैं वही आपको इसमें थोड़ा बताने वाला हूँ। देखो जितनी नींव मजबूत होती है ना, मकान उतना ज़्यादा दिन चलता है, उतना ज़्यादा आंधी तूफान झेल पाता है। जब तुम्हारी नींव मजबूत नहीं रहेगी तो आगे तुम झेल नहीं पाओगे ज्योमेट्री। अभी नींद आएगी बहुत मस्त वाली। बस सब समझ में आया? ठीक है बच्चा, देखो सब अभी और अच्छे समझ में आएगा। देखिए जिनको ना समझ में आया उनके लिए है विशेष रूप से, थोड़ा सा अलग थोड़ा सा बेहतर, जिनको नहीं समझ में आया। आ, देखो समझो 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 समझो। देखो बच्चा, जो इधर साइड को होता है नंबर, ये देखो दाहिने साइड को ना, ये सभी नंबर प्लस में माने जाते हैं, ठीक है। ऊपर साइड को जो नंबर जाता है ये भी सभी क्या माने जाते हैं, प्लस होते हैं। इन्हें यक्स अक्ष बोलते हैं, यानी यक्स एक्सिस इंग्लिश में, इसे वाई अक्ष बोलते हैं, वाई एक्सिस, यानी जो ऊपर को जाता है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। इसे हॉरिजॉन्टल बोलते हैं, इसे वर्टिकल बोलते हैं। जैसे आपने देखा होगा मोबाइल में हम लोग पढ़ाई करते हैं तो ऐसे पढ़ते हैं, कुछ बच्चा ऐसा पढ़ता है, जिसको कमेंट में गाली वाली देना रहता है वैसे पढ़ता है, जिसे बोलते हैं वर्टिकल। और जो सीधा साधा रहता है बच्चा, शुद्ध वाला है, भोला भाला, वो ऐसे पढ़ता है वर्टिकल में, ऐसे पढ़ता है तो मोबाइल में पूरा स्क्रीन में दिखता है और बड़ा दिखता है, उसको कमेंट वमेंट से मतलब नहीं रहता ज़्यादा। हाँ, तो ये क्या है, ये भैया वर्टिकल है नहीं, ये हॉरिजॉन्टल है, ये वर्टिकल है, ठीक है, ये वर्टिकल है। तो आपको कोशिश करनी चाहिए हॉरिजॉन्टल में मोबाइल करके पढ़ना चाहिए, जिससे जो लिखा जाए बड़ा बड़ा दिखे। कमेंट तुम्हारा करना जरूरी नहीं है, जितना बकैती करते हो आकर के पढ़ना जरूरी है, ठीक है।
प्रीति यादव, सबको समझ में आ जाएगा, सबको आ जाएगा, सब आ जाएगा, बिल्कुल टेंशन मत लो, समझो। तो जो कोई बिंदु रख दिया जाता है उसका मान कैसे निकालते हैं, क्या आप जानते हो? कोई बिंदु अगर रखते हैं तो उसका मान कैसे निकालते हैं जानते हो? जैसे देखो, आ, अगर मान लो कि भैया मैंने एक बिंदु यहाँ पर प्रतिस्थापित कर दिया जिसका नाम मैंने रख दिया सी। अब सीधा सीधा आजा काहे को, रुक जा भाई थोड़ा सा, यहाँ पे अगर मैं बोलूं कि बिंदु सी का निर्देशांक बताओ तो क्या होगा? जरा आप सोच के बताओ, बिंदु सी का निर्देशांक क्या होगा बताओ। देखो कैसे निकालते हैं, मैं वही बता रहा हूँ, जिनको ना समझ में आया उनके लिए बता रहा हूँ, जो समझना चाहता है उसके लिए बता रहा हूँ, जो नालायक टाइप का है समझना चाहता ही नहीं उसको नहीं बता रहा हूँ। देखो अगर हमें इसका निर्देशांक ज्ञात करना है तो भैया जो निर्देशांक होता है बाबू वो यक्स और वाई के फॉर्म में लिखा जाता है। जो यक्स का मान होता है वो एक्स अक्ष का मान होता है, जो वाई का मान होता है वाई अक्ष का होता है। तो हमें बिंदु सी का निर्देशांक ज्ञात करना है तो पहले हम देखेंगे कि यक्स अक्ष पे ये कितना जा रहा है। तो यक्स अक्ष हमारा ये है, ये हम सबसे पहले मूल बिंदु पर आते हैं और यहीं से इसकी दूरी नापा जाता है। तो मूल बिंदु ये है, हम देखेंगे कि मूल बिंदु से जो सी है वो कितना दूर है। ऐसे समझ लो बेटा जैसे तुम्हें नदी का किनारा नापना है, हाँ तुम्हें नदी का किनारा नापना है, इस छोर पे कितना दूर है उस छोर पे कितना दूर है, तो तुम क्या करोगे भाई नदी में क्या करोगे? तुम एक किनारे पे जा करके नाप लिए, फिर दूसरे साइड पुल उल से नाव वाव से पार होकर दूसरे साइड जाओगे ना, ऐसा तो नहीं तुम पनिया में घुस जाओगे, कूद जाओगे, डूब मर जाओगे, हाँ किनारे किनारे जाओगे ना। तो वैसे इसमें क्या है, हमें सी को नापना है तो हम ऐसे सीधा नहीं नापेंगे, नहीं, हम सी तक तो जाएंगे लेकिन ऐसे जाएंगे, यानी ऐसे समझ लो कि ये रेल की पटरी है, ये पटरी से उतर के नीचे से नहीं जा सकते है, नहीं। अगर हमें सी की दूरी नापना है तो हम ऐसे नहीं नाप सकते सीधा वाला ऐसे नहीं, ये गलत है, ऐसा कोई तरीका हमारे पास है नहीं नापने वाला। तो क्या करते हैं हम, हम सी के ही समकक्ष ऐसे चलते हैं, ऐसे सी के बराबर में आ जाए ऐसे, ये इस पे, मतलब सी के जहाँ पे ये बिंदु था, सी का बिंदु यही है, ये तो इसका नाम थोड़ा दूर लिखा गया है, ठीक है, बाकी बिंदु यही है। तो ऐसे हम नीचे आएंगे यहाँ तक, सी देखो सीधा सीधा हो रहा है, यानी यक्स अक्ष पे हम कितना चले, यक्स अक्ष पे हम चार पॉइंट चले हैं, तो भैया यक्स अक्ष पे क्या हो जाएगा, इसका मान चार। अब यक्स अक्ष से ही तो काम बनेगा नहीं चाचा, यहाँ से ऊपर भी चलो, कितना ऊपर है ऐसे चलेंगे तो कितना है तीन, यानी तीन बिंदु जाने पर मिल जा रहा है ना, तो क्या हो जाएगा चार कामा तीन। समझ में आ रहा है? विशाल चौरसिया पढ़ाई कर लो बेटा, पढ़ाई कर लो। सरबेज तुम भी पढ़ लो, अपच नहीं होगी, पढ़ लो पढ़ लो, ठीक है। देखो यहाँ पे समझो, ये जो थोड़ा सा सिस्टम बदला हुआ लग रहा है ना आपको, इसमें मैंने माइनस वाला कोई मान नहीं लिखा है। हाँ एक चीज़ और समझ लो, कल से जो साइंस का क्लास होगा शाम को तीन बजे से होगा। कल से साइंस का क्लास शाम को तीन बजे से होगा। उदय शंकर नालायक, पढ़ ले भाई, पढ़ ले यार। ये देखो कितना कचड़ा भेज रहा है, कितना इमोजी, कूड़ा कचड़ा, पता नहीं क्या क्या भेज रहा है। अच्छा ठीक है, देखो यहाँ पे जो नीचे मान आता है वो क्या होता है भाई, माइनस में होता है। जैसे minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, इधर साइड जो भी बढ़ता है माइनस में जाता है, ठीक है। समझो अब अगर मैंने एक बिंदु यहाँ पे रख दिया कहीं ला करके यहाँ पे, और भाई साहब मैंने इसका नाम रख दिया P, तो अब मुझे ये बताओ तुम लोग बिंदु P का निर्देशांक क्या है, जल्दी बताओ, सोच के हर एक बच्चा बच्ची बताएगा। बिंदु P का निर्देशांक क्या है, पता नहीं। बिंदु P का निर्देशांक क्या है बताओ। हम्म फटाफट बताओ क्या है। देखो मैंने अभी अभी बताया ना, इस P का निर्देशांक के लिए हम इसके समकक्ष चलेंगे ऐसे खटाखट ऊपर नीचे। हाँ पहले यक्ष अक्ष पे चलेंगे, ये हमारी ट्रेन की पटरी, हमें इसी से चलना है। यहाँ तक आया, देखो ये मिल जा रहा है, यानी ये फोर के ही लगभग में है। आ, वाई पे इधर आएंगे, इसके समकक्ष देखो फोर के ही लगभग में है, यानी दोनों फोर। लेकिन यहाँ पे चिन्ह ना भूलना चचा, चिन्ह मेन है इधर। यक्ष अक्ष पे भी माइनस जा रहा, वाई पर भी माइनस जा रहा, मतलब घर के पिछवाड़े वाली खिड़की से आ रहा है ये, इसलिए क्या है माइनस। तो इसका जो मान होगा minus four comma minus four, दोनों माइनस होगा क्योंकि ये दोनों उल्टा आ रहा है।
क्या होगा? माइनस फोर कामा फोर। समझ में आया ना? इसमें बहुत लंबी कहानी है, इसकी प्रेम कथा बड़ी बड़ी भारी है। अगर मैं पढ़ाऊं यही अक्ष एक्सिस तो तू दो चार दिन पढ़ते रहो, ख़त्म नहीं होने वाला है। लेकिन अभी सब नहीं पढ़ा देंगे, नहीं तुम पोंक मारोगे जिसे बोलते हैं, समझ रहे हो देसी भाषा में। इसका मतलब समझ गए ना? इसका मतलब हजम नहीं होगा आपको, क्योंकि ज़्यादा हो जाएगा, है ना। कोई चीज़ लिमिट में होना चाहिए, बहुत ज़्यादा पढ़ाएंगे तो समझ नहीं पाओगे, लिमिट के बाहर हो जाएगा। तो इसलिए जितना आपके किताब में है उतना ही पढ़ना है, जितना किताब में है उतना ही पढ़ना है। और बच्चे जागते रहें, इसलिए हम थोड़ा सा अलग भी बोलते हैं क्लास से हट के, जिससे बच्चे सोए नहीं, क्योंकि इनको बोरिंग नहीं महसूस होनी चाहिए, है ना। कुछ गार्जियन भी देखते हैं, कभी-कभी शिकायत आती है, करे सर आप तो पढ़ाई से हट के बड़ी खतरनाक बात बोल देते हो कभी-कभी। तो देखिए, बच्चों के साथ अगर मित्रता वाला भी व्यवहार करोगे तो बच्चे पढ़ेंगे। आजकल के वो बच्चे नहीं रहे हैं जो रामचंद्र जी की तरह जा कर के पीपल के पेड़ के नीचे गुरु द्रोणाचार्य जी से शिक्षा ले आते थे, समझ रहे हो ना? हाँ, विश्वामित्र जी से। हाँ, अब कुछ लोग इसमें भी वो निकालेंगे तो कुछ और बोल रहे हैं। मेरा कहने का ये मतलब है कि ऋषियों मुनियों वाली शिक्षा अब नहीं रह गई है। उस तरह के ना बच्चे हैं, ना टीचर हैं, ना ये पर्यावरण है, ना ये देश है, ना ये समाज है। तो फिलहाल बदलते वक्त के अनुसार बदलना ज़रूरी है। आज की इस क्लास में इतना ही। आप लोग क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, अपने सभी साथियों में शेयर करिए। जितना ज़्यादा आप लोग शेयर करेंगे क्लास को, उतनी बेहतरीन क्लास चलेगी, क्योंकि बच्चे अगर ज़्यादा आएंगे तो एक मोटिवेशन मिलता है, मज़ा आती है, अच्छा लगता है और क्लास बेहतर से बेहतर होती है।